Hello everyone, I am doctor Kanishka Kaushik, welcome you on Toppers Stop. So हम आज अपनी current affairs की सीरीज़ में नेक्स्ट वीडियो लेके आए हैं। संडे को current affairs या जो हिंदू वोकेबुलरी है वो नहीं आएगी, बस एक जनरल वीडियो आएगी जो आपको ओवरऑल हेल्प करेगी किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए, जैसे कि हमने कल अपडेट की थी। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देखिए ताकि आप अपनी लर्निंग कैपेसिटी को और ज़्यादा इंक्रीज़ कर सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि आप हमें हमारे इंस्टाग्राम पेज Toppers Stop पर फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर हम पोस्ट करते रहते हैं जो भी न्यू इन्फॉर्मेशन आती है या फिर कोई भी रिलेटेड न्यूज़ होती है, और वहीं पे आप Telegram Channel पे भी हमको फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे मैं पोस्ट करते रहती हूँ, जैसे कि यहाँ पे देखिए कि upsc epfo से रिलेटेड स्किल इंडिया की जितनी भी स्कीम्स हैं उनकी मैंने एक समरी यहाँ पे डाली है ताकि आपको हेल्प हो जाए इससे ईजिली। और इंग्लिश की ईडियम्स हो गई या फिर और भी सब्जेक्ट्स अकाउंटिंग या सोशल सिक्योरिटी के इशूज़ है वो मैं यहाँ पे पोस्ट करती रहती हूँ, जो कि वीडियो में आपको नहीं मिलते हो। और यहाँ पे आपको वीडियोस की PDF भी मिल जाएगी जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा Telegram Channel का। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट न्यूज़ आज की देखते हैं। तो स्टार्टअप इंडिया सीड फंड को देखते हैं। तो देखिए हमारे प्राइम मिनिस्टर के थ्रू जो है एक न्यू सीड फंड, मतलब कि सीड फंड को आप कैसे समझेंगे कि किसी भी चीज़ की जब हम शुरुआत करते हैं, अगर हम किसी प्लांट को बोते हैं मिट्टी के अंदर तो पहले हम सीड डालते हैं। तो मतलब यहाँ पे जो इनिशियल फंड स्टार्टअप जो है उनको दिया जाता है उसको हम सीड फंड कहते हैं। तो यहाँ पे एक स्टार्टअप इंडिया सीड फंड जो है प्रोवाइड किया गया है। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अनाउंस किया है थाउजेंड करोड़ रुपीस का सीड फंड फॉर स्टार्टअप्स और इसको नाम दिया गया है प्रारंभ का। तो आपको क्या याद रखना है, पहली बात तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि प्रारंभ क्या है। तो प्रारंभ जो है वो एक सीड फंड है जो कि स्टार्टअप इंडिया इंटरनेशनल समिट में अनाउंस किया गया था। कितना इसका अमाउंट है, क्योंकि ये फैक्ट्स जो हैं ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो थाउजेंड करोड़ रुपीस का जो है ये ओवरऑल फंड जो है प्रोवाइड किया गया है स्टार्टअप्स के लिए। और यहाँ पे बेसिकली ये क्यों किया गया है, ताकि जो स्टार्टअप्स हैं उनको अपने बिजनेस को स्टार्ट करने में और ग्रो करने में हेल्प हो। तो ये देखिए इसके साथ जो है एक तो हो गया प्रारंभ स्कीम। अब आपसे दूसरा क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछा जा सकता है या फिर आपको ओवरऑल भी ये नॉलेज होनी चाहिए कि क्या सिर्फ प्रारंभ ही एक ऐसा फंड है जो कि गवर्नमेंट के थ्रू प्रोवाइड किया जाता है स्टार्टअप्स के लिए। तो ऐसा नहीं है, पहले से ही एक स्कीम है जिसका नाम है फंड ऑफ फंड स्कीम। तो इसका नाम भी आपको याद रखना है। तो फंड ऑफ फंड स्कीम्स जो है वो ऑलरेडी हेल्प कर रही है स्टार्टअप्स की इक्विटी कैपिटल को रेज करके, बट उसके साथ जो है वो प्रारंभ को भी शुरू किया गया है। और उसके साथ जो है गवर्नमेंट अपने क्या करती है कि देखिए अगर मान लीजिए कि किसी को फंड चाहिए होता है तो यहाँ पे तो कोई गारंटी की ज़रूरत नहीं है, बट कुछ लोग जो होते हैं उनको ज़्यादा फंड्स की ज़रूरत होती है तो यहाँ पे अपनी वो कोई गारंटी रखते हैं और फिर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो उनको फंड्स प्रोवाइड करती है। तो गवर्नमेंट जो है वो कैपिटल रेज करती है थ्रू गारंटीज ऑल्सो। तो ये तीनों पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट देखते हैं ड्राफ्ट मॉडल टेंडर। देखिए आप सिंपल सा एक बार अपने स्कूल डेज में जाइए वापस, तो वहाँ पे क्या होता था कि जब हम फोर्थ फिफ्थ क्लास में होते थे तो हमारी टीचर जो थी वो हमें इंग्लिश में की बुक में कहती थी कि बेटा ये लेटर का पैरा फॉर्मेट है, ये आपका एसे का फॉर्मेट है, ये आपका नोटिस का फॉर्मेट है, ठीक है। तो आपको एक मॉडल दे दिया जाता था और ये कहा जाता था कि इस मॉडल को फॉलो करके ही आपको लेटर, नोटिस, एसे जो भी है वो लिखना है। तो इसी तरीके से फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है, और फाइनेंस मिनिस्ट्री का ये डिपार्टमेंट आपको याद रखना है क्योंकि यूपीएससी आपको इसी तरीके से ट्रिक करता है कि आपको एग्जैक्ट नॉलेज पता है या नहीं है। तो फाइनेंस मिनिस्ट्री के एक्सपेंडिचर डिपार्टमेंट जो है उन्होंने एक मॉडल तैयार किया है और ये जो मॉडल है ये टेंडर से रिलेटेड है, मतलब कि कोई भी टेंडर जो है किसी भी चीज़ के प्रोजेक्ट का जब टेंडर प्रोवाइड किया जाता है तो उसका एक पेपर बनता है कि टेंडर में क्या-क्या चीज़ें लिखी गई है। तो उस पेपर का एक मॉडल यहाँ पे तैयार किया गया है, ड्राफ्ट मॉडल, ताकि जो भी लैंग्वेज और क्लोजेस उस टेंडर के अंदर इंक्लूड होंगे वो एक अच्छे फॉर्मेट में हो, एक एग्जैक्ट फॉर्मेट में हो, ताकि कोई भी कॉन्ट्रैक्चुअल डिस्प्यूट्स जो हैं वो नहीं हो। तो यहाँ पे मॉडल टेंडर किसके थ्रू रिलीज किया गया है? एक्सपेंडिचर डिपार्टमेंट फाइनेंस मिनिस्ट्री के थ्रू। अब एक टर्म जो आपके लिए इम्पोर्टेंट होता है इंटरव्यू के लिए भी और प्रीलिम्स के लिए भी, और डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन उठ के आ सकता है क्योंकि ये आपका इकोनॉमी के स्टैटिक पोर्शन से भी जो है रिलेटेड है, वो है पब्लिक प्रोक्योरमेंट। तो आपको पता होना चाहिए कि पब्लिक प्रोक्योरमेंट क्या होता है। देखिए, कभी भी कोई भी पब्लिक सेक्टर कंपनी है, पब्लिक सेक्टर कौन सी होती है जो कि गवर्नमेंट के हाथ में होती है या फिर जो गवर्नमेंट है वो किसी भी गुड्स या सर्विसेज का जब परचेस करते हैं, मतलब खरीदते हैं किसी भी पर्सन से, उसको हम पब्लिक प्रोक्योरमेंट कहते हैं। ये चीज़ आपको याद रखनी है। दूसरा मेन पॉइंट जो आपका प्रीलिम्स के लिए आता है वो ये है कि हमारी कंट्री में जो पब्लिक प्रोक्योरमेंट होती है वो कितना परसेंटेज कॉन्स्टिट्यूट करती है हमारी जीडीपी का। तो टोटल 15% जो हमारी जीडीपी ग्लोबली होती है उसका पब्लिक प्रोक्योरमेंट जो है, सॉरी मतलब जो 15% जीडीपी ग्लोबली कॉन्स्टिट्यूट करता है वो पब्लिक प्रोक्योरमेंट करता है। नेक्स्ट देखते हैं कि यहाँ पे जो बेसिकली पब्लिक प्रोक्योरमेंट है उसमें कोई भी स्टैंडर्डाइज नोमेनक्लेचर हमारी कंट्री के अंदर नहीं थे अब तक, मतलब कि थोड़े से नोमेनक्लेचर जो थे वो अमेरिका से ले लिए गए थे, थोड़े यूरोपियन कंट्रीज से ले लिए गए थे, थोड़े से इंडियन नोमेनक्लेचर थे। इस वजह से इस ड्राफ्ट मॉडल को तैयार किया गया। यहाँ पे एक चीज़ और आपको याद रखनी है कि यहाँ पे देखिए टेंडरर्स क्या हो गए कि टेंडर क्या है, किसी भी अगर मान लीजिए प्राइवेट कंपनी है उसने कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है तो वो तो हो गया टेंडर, ठीक है। और यहाँ पे बिडर्स क्या होंगे, जो नीलामी लगाने के लिए गए हैं, जो बोली लगाने के लिए गए हैं कि हम इतने में खरीदेंगे, हम इतने में खरीदेंगे। तो ये जो दो वर्ड्स हैं ये भी आप याद रखिएगा, ये एक सिंपल आपकी नॉलेज के लिए। ये वाले जो पॉइंट्स हैं ये आपके जस्ट मैंने थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन के लिए डाले, ये आपसे प्रीलिम्स में नहीं पूछे जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं सक्षम को। सक्षम की फुल फॉर्म क्या है? संरक्षण क्षमता महोत्सव 2021। पहली बात तो आपको ये फुल फॉर्म याद रखनी है।
क्योंकि हमारे इन्वायरमेंट से रिलेटेड है और इससे रिलेटेड current affairs पूछे जाते हैं। तो देखिए जो हमारे ministry of petroleum and natural gas है उन्होंने सक्षम को लॉन्च किया है और ये किस लिए किया गया है, ताकि अवेयरनेस क्रिएट की जा सके किन के बीच में, उन कंज्यूमर्स के बीच में जो कि फॉसिल फ्यूल्स को यूज़ करते हैं। तो देखिए यहाँ पे बेसिकली बताया गया है कि हमारा जो कार्बन फुटप्रिंट इंक्रीज हो रहा है फॉसिल फ्यूल्स के यूज़ करने से, उसका हमारी हेल्थ के ऊपर और हमारे इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट्स क्या-क्या है, मतलब कि कितना सीवियरली ये हमको इम्पैक्ट करता है। तो देखिए सक्षम का जो आइडिया है, बेसिक आइडिया, वो कंज्यूमर्स को कन्विंस करना है कि आप जो है क्लीन फ्यूल्स को यूज़ कीजिए, अपना बिहेवियर चेंज कीजिए और फॉसिल फ्यूल्स जो है उनको इंटेलिजेंस वे में यूज़ कीजिए ताकि वो आगे ख़त्म ना हो जाए और आगे हमारी जो ज़रूरतें हैं वो पूरी ना हो। तो यहाँ पे जो कैंपेन था उसमें सेवन <coughs> सॉरी उसमें सेवन की ड्राइवर्स जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर ने हमारे लॉन्च किए हैं फॉर अ क्लीनर एनर्जी। ये ड्राइव्स हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो कहा गया है कि जो हमारी इकोनॉमी है उसको फॉसिल फ्यूल बेस्ड इकोनॉमी से हटा के अब गैस बेस्ड इकोनॉमी बनाने की ज़रूरत आ गई है। वहीं पे जितने भी फॉसिल फ्यूल्स हम यूज़ करेंगे वो क्लीनर वे के होना चाहिए, मतलब कि हम जो नॉन कन्वेंशनल है, मतलब कि जो ग्रीन हमारे फ्यूल्स होते हैं उनको यूज़ करें, ना कि हम कन्वेंशनल फ्यूल्स की तरफ ही जाते रहें। उसके साथ ही ये कहा गया कि जो हमारे डोमेस्टिक सोर्सेज होते हैं तो उसमें हम बायोफ्यूल्स को यूज़ करें, जैसे कि गोबर गैस हो गई, बायोगैस हो गई जिसको हम कहते हैं, तो ग्रेटर रिलायंस हम बायोफ्यूल्स के ऊपर रखें। वहीं पे एक आ गया कि जो भी हमने रिन्यूएबल, रिन्यूएबल टारगेट्स जो हैं वो अचीव करने हैं उसके लिए हम एक डेडलाइन सेट रखें। जैसे कि होता है ना कि हम कोई भी चैप्टर पढ़ने बैठते हैं तो हम कहते हैं कि हमें इतने घंटे में इसको कंप्लीट करना है, तो इस तरीके से ही हम टारगेट्स के लिए एक डेडलाइन सेट करें। उसी के साथ जो है इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स जो हैं उनका यूज़ इंक्रीज होना चाहिए ताकि जो है डीकार्बोनाइज मोबिलिटी हो, मतलब कि जब मोबिलिटी हो रही है, हम व्हीकल्स के साथ चल रहे हैं तो उसमें कार्बन एमिशन कम से कम हो। वहीं पे हाइड्रोजन जैसे जो क्लीनर फ्यूल्स हैं उसका यूज़ इंक्रीज होना चाहिए और डिजिटल इनोवेशन की ज़रूरत है सभी एनर्जी सिस्टम्स के अंदर। नेक्स्ट देखते हैं कलारी पयत्तू को। तो ये बेसिकली जो है केरला के अंदर मार्शल आर्ट है और ये 3000 ईयर्स पुराना है। तो आपको क्या पॉइंट याद रखना है, पहली बात तो ये कि ये केरला के अंदर होता है, दूसरा क्या है ये मार्शल आर्ट के अंदर आता है और ये 3000 ईयर्स पुराना है। इसके अलावा जो है बस एक सिंपल सी चीज़ है कि ये मोस्ट फेमस कॉम्बैट स्टाइल है। तो ये चार पॉइंट्स आपको याद रखने हैं अपने प्रीलिम्स के लिए। नेक्स्ट और लास्ट न्यूज़ देखते हैं, वो स्विच यूएवी के बारे में देखते हैं। इसके बाद हम क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो इंडियन आर्मी जो है उन्होंने टू ट्वेंटी डॉलर मिलियन का जो है कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है आइडिया फोर्ज के साथ और यहाँ पे अनमैन्ड एरियल व्हीकल को यहाँ पे लिया जाएगा जिसको कि हाई एल्टीट्यूड पे यूज़ किया जाएगा। तो देखिए जो स्विच यूएवी है, पहली बात तो आपको पॉइंट याद रखना है।
कि कौन सी कंपनी के साथ ये डील हुई है, दूसरा कि ये कैसा सिस्टम है, हम बाहर से खरीद रहे हैं या अपनी कंट्री के अंदर बनाएंगे, तो ये इंडिजिनस सिस्टम है, हम अपनी कंट्री के अंदर ही करेंगे। और ये किसके लिए किया जा रहा है, इंडियन फोर्सेस के लिए किया जा रहा है, ताकि सर्विलियंस जो है उसकी डिमांड को इंक्रीज़ किया जा सके और जो सर्विलियंस है उसको भी इम्प्रूव किया जा सके। तो चलिए अब हम क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। अ, उसके साथ जो है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो we-, like कीजिएगा वीडियो को, फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक। तो चलिए क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो पिछली वीडियो में मैंने क्वेश्चन आपको दिया था current affairs से रिलेटेड, तो अमित मुखर्जी जो हैं उन्होंने सही आंसर दिया था, उसका आंसर जो था वो सी था। दोनों ही पॉइंट्स जो थे नेशनल इनोवेशन पोर्टल के वो सही थे, तो जिन्होंने खाली बी आंसर दिया वो गलत था। सो कॉन्ग्रेचुलेशन अमित मुखर्जी, आपने सबसे पहले आंसर दिया और सही आंसर दिया है। तो आज का क्वेश्चन है, with reference to startup India seed fund consider the following statement. First is the corpus of the fund is ten thousand crore and second is it was announce during the Prarambh startup India international summit. तो ये आपके पास अब ऑप्शंस हैं, ए है वन ओनली, बी है two only, C both one and two and D neither one no two. तो इसको आंसर कीजिए कमेंट सेक्शन में ता-, का-, ताकि जो है कल मैं उस पर्सन का नाम अनाउंस कर सकूं जो इसको सही आंसर करेगा, और सही आंसर भी मैं आपको बता दूंगी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much.